क्लास आज हम पढ़ेंगे NIPCCD, इसकी फुल फॉर्म है National Institute of Public Corporation and Child Development, ठीक है, यह क्या है, इस पॉपिलर्ली नाम है, जिस नाम से पॉपिलर है यह, वो क्या है, NIPCCD, इस सौट फॉर्म के नाम से भी आ सकता है, फुल फॉर्म के नाम से भी आ सकता है, National Institute of Public Corporation and Child Development, यह क्या है, एक और्गनाइडिशन है, इस और्गनाइडिशन डिवोटेट तो प्रमोशन ऑफ वोलेंटरी एक्शन रिसर्च, ट्रेनिंग और डोकुमेंटेशन इन ओबर आल डोमेन ऑफ नौन और भूमन और चाइल्ड डेवलप्मेंट, ठीक है, इसमें क्या है, जो भी वोमन और चाइल्ड डेवलप्मेंट के लिए, जो भी प्रोग्राम से वगेरा लांच किये गए है, उनके जो भी वरकर्स है, जो भी फंक्शनरीज है, उनको क्या करते है, ट्रेंड करते हैं, इस प्रोग्राम के अंदर उसमें को ट्रेनिंग दी जाती है, ठीक है, दक्मेंटेशन किया जाता है, और उनके उपर रिसर्च की जाती है, ठीक है, और ये कब इस्टैबलिश हुआ था, इसी कितने फोर रिजनल सेंटर्स हैं, कौन-कौन से हैं, गुहाटी में हैं एक, और शेकिंड वन हैं, बेंगेलार में, लकनव में, इन-दौर में, ये चार्ज जगा इसके क्या है, रिजनल सेंटर्स हैं, गुहाटी, बेंगलार, लकनवं रिजनल ल्द कहुशंतải捍ए, ठीक है, तो ये था इसका इंटरक्शन क्डिक्शन में कुछ भी नहीं है, इसको इसको बसीत है बें बोलते हैं और शैनल इंस्सिटिट और पबिक चायल्ड पबिक कोपरेशन एंड डेवलपनेंट भी बोलते हैं इसको बनाए गया था इस औराइशन का यह है कि जो भी ऊपकेंट ऑल इंदर डेवलपमेंट के लिए प्रॉग्रामस लाँज के गएंगं उनके उन्दर जो भी वरकर सेंग उनको क्या करना है ट्रेंड करना है तेकर उनको ट्रेंग देना है ठीक यह कब इस्टैब्लिश हुआ था इन नुदैली में functionaries of the ICDS program ठीक है किसको train करता है कौन से functionaries को train करता है यह जो ICDS program पंड़क करवाना है उन लोगो को train करता है ठीक है उनको training देता है ICDS program मैं आपको करवा चुकी हूं integrated child development scheme ठीक है इसके अंदर जो भी functionaries आते हैं उनको क्या करते हैं यह train करते हैं इस programs के लिए ICDS program के लिए ठीक है integrated child development scheme के program के लिए second one is imparting training on two important issues of child rights and prevention of trafficking of women and children ठीक है क्या करते हैं वो training देते हैं किसके लिए सबसे जो भी training देते हैं two important issues के लिए train करते हैं child rights मतलब जो बच्चों का right है उसके लिए child rights के लिए and prevention of trafficking of women and children ठीक है prevention करने के लिए खतम करने के लिए क्या trafficking of women means जो women's की तसकरी की जाती है trafficking means तसकरी and children's की ठीक है तो उसको रोकने के लिए उसको prevent करने के लिए हम train जो भी लोग है जो भी काम करने वाले workers हैं ठीक है functionaries है उनको क्या करते हैं train करते हैं ठीक है two important issues पे child rights and prevention of trafficking of women and children's पे third one is preparing training materials for ICDS and ICPS ठीक है और क्या करेंगे जो हम training देंगे और तो training materials भी prepare करेंगे क्या क्या जुरत पढ़ती है उनको जो भी हम training देना है तो क्या क्या materials की जुरत पढ़ेगी कैसे वह अच्छी training हम कैसे अच्छी training दे सकते हैं और वो जो भी programs करेंगे तो उसके लिए क्या क्या जुरत पढ़ेगी वह सब हम देंगे तो prepare करना है training materials for ICDS integrated child development scheme के लिए and ICPS integrated child production scheme के लिए ICDS और ICPS zone के लिए क्या करेंगे हम prepare करेंगे training materials next one is monitoring and supervision of ICDS जो भी ICDS program conduct कर रहे हैं जो भी functionaries उनको क्या करेंगे monitor करना है and supervision करना है means monitor बार बार जाके देखना है कि कैसा programs चल रहा है कि नहीं चल रहा उसका supervision करेंगे ठीक है ICDS programs का next is conducting research and training program sponsored by various central ministries and state government ठीक है conduct करेंगे research ठीक है जो भी research and training program को conduct करेंगे sponsor करेंगा उसको various central ministers and state government उसको क्या करेंगे sponsored करेंगे ठीक है वो क्या करेंगे conduct करेंगे research and training programs and sponsored करेंगे central ministers and state government next is awareness generation and training to NGOs जो भी generation है उसको क्या करना है इसका मेने इनकी aware करना है ठीक है अब हर चीज के बारे में पता होना चाहिए करना है and training to NGOs और किस को train करेंगे NGOs को NGOs means non government organization ठीक है non government organization for the prevention of trafficking of women and child ठीक है किसके लिए करेंगे जो भी trafficking of women and child है उसके लिए उनको prevent करने के लिए train करेंगे ठीक है मैंने बताया था जैसे trafficking of women क्या है जो भी बच्चे और women की महिलाओ की तसकरी होती उसको बलते हैं trafficking of women and child ठीक है तो यहां पर यह complete हुआ मैं फिर से बताती हूं functions क्या है first function इसका train functionary of ICDS program train करना है जो इसके function degrees है उनको ICDS program के लिए imparting training on two important issues ठीक है children and third one preparing training materials prepare करना है training materials किसके लिए ICDS integrated child development scheme and ICPS integrated child protection scheme के लिए next है aware monitor and supervision करना है ICDS programs को and conduct करना है research and training program को ठीक है वो कौन sponsor करेगा various central governments and central ministers and state government ठीक है next है awareness देदा है जो भी generations है उनको aware करना है train करना है कि इनको NGOs को किसके लिए prevention of trafficking women and children के लिए ठीक है अब हम देखते है area of interest ठीक है कौन कौन से area जो जरूरी है जिन पर हमें काम करना है ठीक है वो क्या है तो first is early childhood किनकिन पर हमें मतलब अपना interest दिखाना है ठीक है जिनके उपर हम काम करेंगे उनके जो भी हम program करेंगे तो उसमें क्या क्या चीजें होना जरूरी है वो देखते हैं तो early childhood care and development तो जो भी हम childhood है मतलब जो छोटे बच्चे हैं उनकी care और development पे focus करेंगे कि उनकी जो भी जो भी young children's हैं उनकी health किस तरही कैसे develop हो सकते हैं उनकी health क्या है बीमार तो नहीं है कुछ disease तो कॉस्स भी करी वो सब next prevention of micronutrient and malnutrition ठीक है क्या करना है malnutrition को micronutrients को खतम करना है ठीक है malnutrition means वही किसी पोशक तत्वों की कमी से होने वाली की कमी से होने वाले जो भी हमें रोग होता है उसे बोलते है malnutrition मैं पढ़ा चुकी हूं आपको adults and health reproductive health and HIV AIDS adults and health के बारे में देखना पढ़ना है कि क्या क्या जो भी adults and means जो वैश्क लोग होते हैं जो teenagers होते हैं उन्हीं को adults and बोलते हैं ठीक है उनकी reproductive health and HIV AIDS ऐसी कोई बीमारी तो नहीं है उनको वह देखना है growth monitor करना है ठीक है nutrition and health education देना है child guidance and counselling child को guide करना है counselling देना है कि क्या सही है उनके लिए क्या गलत है वो सब ठीक है early detection and prevention of childhood disabilities early detection मतलब कि कोई भी विमारी होती होते हैं जैसे उनको हो रही है किसी patient को या बच्चे को तो उसको जल्दी से देखना है जल्दी से early detect मतलब कि उसको जल्दी से देखना है और उसका treatment करवाना है ठीक है and prevention of childhood disability और जो इना childhood disability हो रही है उसको क्या करना है prevent करना है and next juvenile justice juvenile justice क्या है juvenile justice means जो भी बच्चे है उन पर काम करवाते हैं बहुत से लोग तो उनको नियाय दिल्वाना ठीक है उनको पढ़ने के लिए बोला है ना कि काम करने के लिए तो जो भी juvenile है बच्चे है उनको क्या करवाना justice दिल्वाना that is juvenile justice next child rights and child protection child rights और child protection के लिए भी काम करना है and prevention of child marriage ठीकि child marriage को prevent करना है क्योंकि child marriage यदि होगी तो उनका growth development नहीं हो पाएगा और उनने बहुत सारी बीमारियं cause होगी उनको education नहीं मिल पाएगा ठीक है और ना उनको education मिलेगा नहीं उन्हें कोई भी काम मिलेगा वो unemployment रहेंगे तो बहुत सारे causes हैं इसके तो वो सब उन्हें बता के देना है और prevent करना है child marriage को and female feticide and female infanticide female feticide क्या है जो भी female girl child को उसके fetus में ही मार देना that is female feticide and female infanticide क्या होता है जब उसका जन्म हो जाए female girl child का sorry girl child का तो उसके बाद उसे मारना after birth that is female infanticide okay तो उसको भी prevent करना है next counseling and support services for women in distress counseling करना है and support services देना है कि इसको women in distress मतलब जो भी stress में है उनको counseling देना है guidance करना है ठीक है बहुत से women ऐसी होते हैं जो बहुत जादा torture okay या फिर बहुत जादा अपनी family से जो भी हो परिशान रहती है तो वो क्या करती है hanging कर लेती है या कुछ और problems तो वो आपनी मतलब मरना चाहते हैं यह सब नहीं हो उसके लिए क्या करना है counsel करना है उनको guide करना है कि नहीं ऐसा नहीं करो आप अपनी life जी सकते ऐसे करके उन्हें counsel करना है ठीक है and support services देना है next prevention of the trafficking women and children ठीक है वही prevent करना trafficking of women and children की trafficking को prevent करना है खतम करना है ठीक है तो यहाँ पर ने यह area of interest मैं फिर से care, health and HIV, nutrition, health education, growth monitoring, child guidance, counseling, juvenile justice, child rights and child protection, under detection of and prevention of child disabilities यह normal points है आपको easy easy याद हो जाएंगे prevention of child marriage and female feticide में फिर से बता जेती female feticide female infanticide में क्या difference है female feticide means जो भी girl child है उसके फिटस में ही मतलब मदर के फिटस में ही मार देना ठीक है death हो जाना है मार देना that is female feticide ठीक है and female infanticide जब girl child born हो जाए उसके बाद उसको मार देना that is female infanticide okay counseling करना है support करना है women's को उनका stress level को कम करना है and prevent करना trafficking of women and children तो यहाँ पर आपका topic हतम होता है easy है यह established order 1966 में functions इसके ICDS program launch train करना है इसके लिए ठीक है ICPS and ICDS prepare करना है training materials इसार इसके functions से तो यह एक बार आपका यही assignment है कि आप एक बर इसको go through कर लें और कोई doubt है तो आप मैंसे पूस सकते हैं thank you class